कमर तोड़ मेहनत की उसने। इतना पढ़ा करता कि हर जगह अव्वल आया। सारे कंपटीशन के एग्जाम भी पास कर लिए, पर नौकरी नहीं मिली। घर वाले भी कब तक रुकते, शादी भी कर दी। अब तो बहुत मुसीबत हो गई है। पैसा नहीं होता तो इज्जत भी नहीं होती। बहुत दुखी हो गए पति पत्नी। एक दिन उसने फैसला किया, तू कहे तो मैं बहुत सारा पैसा कमा कर ला दूं और तेरे प्रति वफादार भी रहूंगा, तो क्या समझते हो मैं बेवफाई करूंगी? और उसने पति को समझा बुझाकर भेज दिया। परदेश जा पहुंचा, अच्छी कमाई की नौकरी भी मिल गई। सेठ ने जब तनख्वाह हाथ पर रखी तो उसने वापस ही दे दी। नहीं नहीं मालिक, आप ही रखो, मुझे तो उसी दिन दे देना जिस दिन बहुत सारे पैसे हों और मैं घर जाने का फैसला करूं। दो साल, चार साल, पांच साल, पूरे अट्ठारह साल तक मन लगाकर उसने काम किया। सेठ जी का विश्वास भी जीत लिया और एक दिन फैसला किया, अब मैं अपने घर जाऊंगा। सेठ जी से पूरे अठारह साल की तनख्वाह मांगी तो कहने लगे, सुनो, तुम एक ही चीज लेकर जा सकते हो, या तो अभी तक की अपनी सारी कमाई ले जाओ, या मैं तुझे तीन सीख देने वाला हूं जो जिंदगी भर काम आएंगी। अरे जिस इंसान ने चार पैसे के लिए घर छोड़ दिया हो, वो अठारह साल की कमाई को कैसे छोड़ देगा? और उसने वही फैसला किया, ठीक है सेठ जी, आप मुझे तीन सीख दे दो और पैसा मुझे नहीं चाहिए। सेठ जी ने तीन सीख दी और साथ में तीन पैकेट भी दिए जिनमें तीन बार का खाना था, और कहा, मेरी तीन सीख हैं। सबसे पहली सीख, जिंदगी में कभी भी शॉर्टकट अपनाने की कोशिश मत करना। दूसरी सीख, कभी भी इतना उतावला और उत्सुक मत हो जाना। तीसरी सीख, गुस्से में कभी भी कोई फैसला मत करना। तीनों पैकेट लेकर खाली जेब चल पड़ा। किसी ने बताया, पैदल जाओगे तो दो रास्ते हैं, एक सीधा रास्ता है जिसमें 21 दिन लगेंगे और एक दूसरा रास्ता है जिसमें पांच दिन लगेंगे। वह चकरा गया। पहली ही सीख, नहीं नहीं, शॉर्टकट से नहीं जाऊंगा। और उसने फैसला किया कि मैं 21 दिन वाले रास्ते को अपनाऊंगा। चलता रहा, चलता रहा।
करीब करीब सारा रास्ता पूरा होने को था। एक किसान का दरवाजा रात को ठहरने के लिए जा खटखटाया। गरीब आदमी सारी कथा व्यथा सुनाई तो किसान कहने लगा, तूने बहुत अच्छा किया जो 21 दिन वाला रास्ता तय करके आए हो। पाँच दिन वाले शॉर्टकट में चले जाते तो इतने जंगली जानवर हैं कि पाँच तो क्या तुम कभी भी जिंदा वापस वहाँ से न आते। उस इंसान को संतोष हुआ, मेरा पहला फैसला सही था। किसान ने कहा, मेरे पास इतनी जगह नहीं है, मैं तुम्हें खलिहान में रोक देता हूँ। मेरे खलिहान में एक चारपाई है, दरवाजा लगा हुआ है, तुम आराम से वहाँ सो जाओ। मरता क्या न करता, आँख लगी ही थी कि दरवाजे पर जोर जोर का खटखटाने की आवाज आई और लगा जैसे कोई दरवाजा खोल रहा है, कोशिश कर रहा है। उसे तुरंत सेठ की बात याद आई और अपनी उत्सुकता को दबाए रखा और उसने दरवाजा नहीं खोला। सुबह चार बजे ही किसान ने आकर आवाज लगाई, अरे मुझसे भारी भूल हो गई भैया, मैं शाम को बताना भूल गया कि यहाँ एक जंगली शेर आता है। जंगल से आया शेर मारकर खा जाता है। नहीं नहीं, मैंने दरवाजा नहीं खोला। मुझे दूसरी शिक्षा यही मिली थी कि उत्सुकतावश कोई निर्णय मत लेना। किसान बहुत खुश हुआ। इंसान अपने घर पहुँच गया। रास्ते में जो दो पैकेट थे खाने के वो खत्म हो चुके थे। अब मात्र तीसरा पैकेट लिए वो घर पहुँच गया। सेठ ने कहा था तीसरा पैकेट घर वाले के साथ बैठकर खाना। जाकर क्या देखता है, उसी घर में जिसमें वो वफाई का वायदा लेकर गया था, नौजवान बिस्तर पर उल्टा मुँह किए पड़ा है। दूसरी तरफ उसकी पत्नी है। टेबल के ऊपर खाली बोतलें पड़ी हैं, नमकीन पड़ी है। उसने एकदम से आपा खो दिया। ये क्या, जिसके लिए अठारह बरस मेहनत की उसने बेवफाई कर दी। पर तुरंत उसे सेठ जी का फैसला याद आ गया और उसने रात भर बाहर ही बिताई। और सुबह जब उसकी पत्नी ने उसे देखा तो भागकर लिपट गई और कहने लगी, विधाता की भी क्या करनी है, जिस महीने तुम गए थे तभी मुझे पता लगा आपके घर संतान आने वाली है। ये जो नौजवान जिसे आप सोता देख रहे हैं ना, ये आपका बेटा है। अठारह साल मैंने इसके सहारे बिताए हैं। किसान ने दोनों को छाती से लगा लिया।
अपनी पत्नी के साथ उस इंसान ने तीसरा पैकेट खोला। पैकेट खोलकर वो दंग रह गया। ऊपर चिट्ठी लिखी थी और उसमें लिखा था, मुझे पता है तुम बहुत अच्छे इंसान हो, मेरी सभी शिक्षाओं को मानोगे, सीख जरूर अपनाओगे। जितनी भी आपकी अभी तक की तनख्वाह थी, और खुश होकर मैं अपनी तरफ से कुछ रुपए दे रहा हूं, मेरी तरफ से ये आप अपने परिवार के लिए लगा देना। वह इंसान खुश था। आज की परिस्थिति में अक्सर नौजवान शॉर्टकट की सोचते हैं, उतावले रहते हैं और वफा वफा तो मानो खत्म ही हो गई है। जीवन में सिद्धांतों के बगैर कुछ भी नहीं जीता जा सकता।